गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं हमारा जो पार्श्ववर्ती राज्य उड़ीसा में संगठित हुआ एक विद्रोह के बारे में, जो विद्रोह 1817 में संगठित हुआ था, उसका नाम है पाइक विद्रोह। तो ये बहुत सारे ने, नेट सेट के एग्ज़ाम या उड़ीसा के जो स्टेट एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें ये क्वेश्चंस आते हैं। तो आ, आशा करते हैं ये मेरा छोटा सा डिस्कशन तुम लोगों के काम में ज़रूर आएगा। पहले ये बात करते हैं पाइक विद्रोह। ये जो मैंने अभी बोला ये पाइक विद्रोह ये पाइक कौन है? पाइक के बारे में जितना भी रेफरेंस हम लोगों को मिला है ये है इन इन लोगों के बारे में बताया गया है, ये है लोकल सेना। उस वक्त के जो जमींदार होते, जमींदार थे, उनके पक्ष में ये लोग काम करते थे और लोकल एरिया में शांति बना रखने के लिए और कभी कभार अगर ज़रूरत पड़े तो विद्रोहियों को भी दमन करने के लिए इन लोगों का इस्तेमाल होता था। एक्चुअली ये लोग आ, अगर बाय प्रोफेशन अगर हम लोग देखें ये लोग किसान थे आ, गरीब किसान थे और ज़रूरत पड़ने पर जमींदार के पक्ष लेके अस्त्र शस्त्र भी ये लोग धारण करते थे। तो उस वक्त के उड़ीसा एक अंग्रेज़ ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिसर्स थे स्टार्लिंग इनके बारे में इन्होंने पाइक के बारे में पाइक लोगों के बारे में इन्होंने बताया है कोड अनकोट भूमि जो सेनानी। तो एक्चुअली ये अगर हम लोग देखेंगे जो पता चला है वो ये पाइक लोग थे आ, आ, ये नीचू जो कैटेगरी नीच जो लोअर कैटेगरी के पीपल्स होते थे वो थे ये पाइक। क्यों हुआ ये पाइक विद्रोह? पाइक लोग तो जमींदार के अंडर में काम करते थे क्यों ये लोग विद्रोही हुए? अब आते हैं। इस हम लोग जानते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के दौरान जब शुरू शुरू में ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे देश में बहुत सारे लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स इंट्रोड्यूस किए थे। तो इसमें देखा गया था कि ज़्यादातर लैंड रेवेन्यू जो सिस्टम वो जो जनगण थे उनके ऊपर ही प्रेशर ज़्यादा पड़ा था और वो लोग खुश नहीं थे। क्योंकि हम लोग देख पाते हैं कि जो नॉर्मल टैक्स सिस्टम था उससे ज़्यादा टैक्स लिया जा, लिया जाता था इस सभी तरह के जो रेवेन्यू लैंड रेवेन्यू सिस्टम और इनसे इन सब revenue systems land revenue system में ज़्यादा परेशानी हुआ और जो लोकल पीपल थे गांव के और जो पुराना जमींदार थे, ये जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स के इंट्रोड्यूस की वजह से पुराना जो जमींदार थे उन, उन बहुत सारे ऐसे रेफरेंस है, बहुत सारे जमींदार को अपना जमींदारी छोड़ना भी पड़ा था, मतलब उन लोगों को हटाया गया था। और उनके अंडर में जो भी जमींदार थे, इसके चक्कर में वो जो लोग काम करते थे वो लोगों का काम भी चला गया, मतलब ये जॉबलेस हो गए थे। ब्रिटिश विरोधी जो संग्राम और या षड्यंत्र के आ, बहुत सारे ये टर्म इस्तेमाल करके ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरे भारतवर्ष में बहुत सारे जमींदार का जमीन हड़प लिए थे। इसका ही, इसका भी शिकार हुए थे उड़ीसा के खुर्दा के जो एरिया है वहां का जो जमींदार या राजा बोला जा रहा है, वो जमींदार को भी उन, उन जमींदार के बारे में बताया गया कि आप ब्रिटिश विरोधी षड्यंत्र में लिप्त हैं, इसीलिए आपको आपके जमींदारी से हटाया जा रहा है, और हटा दिए। जब खुर्दा के जमींदार को वहां से हटा दिए, अपने जमींदार को हटा, हटा दिए, और हटा देने के बाद वो जो जमीन खुर्दा के जो जमींदार के अंडर में जो जमीन थे वो बोल दिया ईस्ट इंडिया कंपनी ने कि ये सरकारी खास जमीन है, मतलब सरकार के जमीन घोषणा घोषित कर दिए। अब जब ये घोषणा कर दिए तो खुर्दा के जमींदार के अंडर में जितने सारे लोग काम करते थे, स्पेशली पाइक, उनका भी काम चला गया। और पाइक लोग कैसे जीते थे? पाइक लोग अपना सैलरी के बदले में ये लोग पाइकन जमीन लोगों को मिलता था, जगीर जमीन लोगों को मिलता था, उसी से इन लोगों का घर बार चलता था। अब जमींदार चला गया, अब पाइक लोगों का भी तो अपना जो जमींदार जमींदार मतलब जमीन थे वो भी चला गया, काम भी चला गया। बस इसी बात को लेकर वो पाइक संप्रदाय विद्रोही हो गए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ। इस वक्त हम लोगों को पता चलता है ये घटना हो रहा था 1817 में। उस वक्त उड़ीसा में पाइक जमींदार के जो सेनापति थे विद्याधर महापात्र, ये विद्याधर महापात्र के लीडरशिप में खुर्दा में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी प्रशासन के खिलाफ विद्रोह शुरू हुआ था। ये विद्रोह खुर्दा में शुरू हुआ था पहली बार, इसलिए इस विद्रोह को भी और एक नाम दिया गया खुर्दा विद्रोह। तो एक हुआ क्योंकि वो पाइक लोग विद्रोह करते कर रहे थे इसलिए इसका नाम हुआ पाइक विद्रोह, और दूसरा खुर्दा में शुरू हुआ इसलिए इस विद्रोह को बोला गया खुर्दा विद्रोह। अब कैसे किस प्रोसेस में चला, कहां शुरू हुआ? ये विद्रोह शुरू हुआ था, जो एक्शन शुरू हुआ था बहरामपुर करके जगह में। वहां पर पुलिस की जो घाटी थे, गवर्नमेंट के जो ऑफिस थे, वहां पर आक्रमण चलाए गए, ऐसा माना गया है, ऐसा रेफरेंस हम लोगों को मिलते कि सौ से भी ज्यादा लोगों का अंग्रेज की हत्या कर दिया गया था। और उसके बाद बहरमपुर में पहले शुरू हुआ, उसके बाद खुर्दा की तरफ ये लोग आगे निकल गए और वहां पर एक ही तरह से सरकारी खजांची खाना जो है वहां पर लूट किए, रेवेन्यू रेवेन्यू ऑफिस और सरकारी जो भी घर थे उनको आग लगाया गया था। तो एक तरह से हम लोग बोल पाएंगे कि उस वक्त बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिसर्स डर के वहां से भाग गए थे। और ऐसा गवर्नमेंट के नथी जो भी डॉक्यूमेंट्स है ये पता चलता है कि 1817-18 में ये इस वक्त ये विद्रोह सबसे चरम चरम पर थे। और हम लोग देखते हैं कि इस वक्त ऐसा रेफरेंस भी हम लोगों को मिला है कि पूरा दक्षिण उड़ीसा के दक्षिण साइड में ये पूरा ये विद्रोहियों के अंडर में चला गया था, पाइकी विद्रोहियों के अंडर में। और क्या जो एंड कैसे हुआ था, रिजल्ट जो ज़्यादातर हम लोगों को विद्रोहियों को विद्रोह में देखते हैं, ज़्यादातर विद्रोह में कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पुलिस ने, ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नमेंट ने इस विद्रोह को बहुत ही बहुत ही खतरनाक तरीके से इस विद्रोह को दमन किए थे। तो इस विद्रोह का महत्व यही है, उड़ीसा के एक छोटा एक हमारे देश के राज्य है ईस्टर्न साइड में, वहां पर आ, उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी के अत्याचार, रेवेन्यू टैक्स के बढ़ाने के वजह से, अपना लैंड चले जाने के वजह से वो लोग विद्रोही हुए थे। इन सब विद्रोह में हम लोगों को आ, एक आ, एक मोटिव यही मिला था आने वाले दिनों के लिए, जब हमारे भारतवर्ष में बहुत सारी जगह में विप्लववादी आंदोलन और जो बाद में स्वाधीनता आंदोलन शुरू हुआ था, तो इन लोग यही विद्रोह से हम लोगों को इंस्पिरेशन मिला था। हमारे देश के स्वाधीनता संग्राम में इन लोगों का अवदान कभी भूलना नहीं चाहिए। ये इन लोगों का अवदान रहा है भारतवर्ष के स्वाधीनता संग्राम में। तो वीडियो पर खत्म करते हैं। आशा करते हैं थोड़ा बहुत भी तुम लोगों को मदद मिला होगा। टेक्स्ट बुक पढ़ो और भी रेफरेंस मिल जाएगा। Thank you video देखने के लिए।